Jai shree shyam दोस्तों, राधे राधे। Radha Rukman Ki Rasoi में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ instant gajar mooli ka achar. सर्दियाँ शुरू होते ही सारे अचार एक तरफ और gajar mooli ka achar एक तरफ। तो चलिए शुरू करते हैं इस अचार की रेसिपी। दो गाजर, दो दो मूली ले लिए, अच्छे से धो के मैंने इनको साफ़ कर लिया है। थोड़ी सी ये मिर्च लिए दो से तीन, और आठ दस मैंने ले लिए बारीक वाली मिर्च जो बहुत तीखी होती है अचार में, ये बहुत बढ़िया लगती है। थोड़ा सा अदरक ले लिया है। सभी को मैंने अच्छे से धो के साफ़ कर लिया है और सुखा लिया है सूखे कपड़े से। चलिए इनकी कटिंग कर लेते हैं। अचार या कोई भी रेसिपी खाने में तो टेस्टी होनी चाहिए, लेकिन दिखने में भी अगर सुंदर लगती है ना तो बहुत बढ़िया लगता है। तो बहुत ही अच्छे से हमको इनकी कटिंग कर लेनी है। इस तरह से आप फिंगर कटिंग कर लीजिए, पहले इस तरह से कट कर लीजिए और फिर बीच में कट लगाकर पतले पतले इनकी कटिंग करके स्लाइस कट कर लीजिए। बहुत ज़्यादा पतले भी मत रखिएगा और बहुत ज़्यादा मोटे भी नहीं रखने हैं आपको। बस इस तरह से आप मूली की कटिंग कर लीजिए। तो देखिए मैंने मूली को अच्छे से कट कर लिया है। अब गाजर की भी कटिंग कर लेते हैं। बस गाजर को भी आपको इसी तरह से फिंगर कट करना है। अगर आप चाहें तो बीच में जो इसकी सफ़ेद लकड़ी सी होती है, नीचे वाले पार्ट में थोड़ी ज़्यादा होती है, उसको आप थोड़ा-थोड़ा हटा सकते हैं। मैंने थोड़ा-थोड़ा उनको हटा दिया है और गाजर भी हमारी कट हो चुकी है। अब बारी आती है हमारी मिर्च की। तो मिर्च का जो डंठल होता है ना, ये हमेशा आप तोड़ दें, इससे अचार में फंगस लगने का डर होता है। और अच्छे से इसको पोंछ कर तैयार कर लें। जो बारीक वाली मिर्च है इनका तो हमें क्या करना है, बस बीच में एक कट लगाना है और दो कट लगा के इस तरह से तैयार कर लेना है बस। तो बस इस तरह से तैयार करेंगे। और बड़ी वाली मिर्च को हम अच्छे से पहले कट कर लेते हैं थोड़ा सा। एक मिर्च के हम तीन टुकड़े कर लेते हैं इस तरह से। वो आपकी मिर्च पर निर्भर करता है कि वो कितनी बड़ी है। तो बस बराबर इस तरह से कटिंग करके और फिर इनके पतले पतले हम कट लगा के इस तरह से इनको तैयार कर लेंगे। तो मिर्च को आपको इस तरह से तैयार कर लेना है, सारी ही मिर्च को। अब अदरक को भी हमें इसी तरह से स्लाइस में कट कर लेना है, पतले पतले और लंबे लंबे स्लाइस करने हैं। आप चाहें तो इसमें लहसुन भी डाल सकते हैं। तो आप दस पंद्रह कलियां लहसुन की छील कर तैयार कर लीजिए, वो आपको साबुत ही डालनी है, उनकी आपको कटिंग नहीं करनी है। तो ये देखिए इस तरह से अदरक को भी कट कर लेंगे। तो सारा अचार मैंने इस तरह से तैयार कर लिया है। तो हमारी कटिंग तो तैयार हो चुकी है, सॉरी अचार तो बनना अभी बाकी है। फिर देखिए मैंने यहाँ पर ले ली है दो चम्मच राई, बारीक वाली राई ली है मैंने, इसमें खटास थोड़ी सी ज़्यादा होती है। और एक चम्मच ले लिए पीली सरसों, इससे बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है। दस पंद्रह मैंने ले लिए काली मिर्च, आधा चम्मच ले लिया है जीरा। इनको थोड़ा सा इस तरह से रोस्ट कर लेते हैं। रोस्ट करने से एक तो मॉइस्चर निकल जाएगा मसालों का और खुशबू बहुत ही बढ़िया हो जाती है अचार में। तो बस थोड़ा सा इनको रोस्ट करने के बाद में फिर मैं यहाँ पर ले रही हूँ आधा चम्मच अजवाइन, जिसको आप इस तरह से क्रश करते हुए डालिए।
और फिर मैंने यहाँ पे ले लिया आधा चम्मच से थोड़ी सी कम मेथी दाना, एक चम्मच साबुत धनिया और दो चम्मच यहाँ पे डाल देते हैं सौंफ के। आप बारीक वाली सौंफ भी ले सकते हैं, पतली वाली भी और मोटी वाली भी, कोई इशू नहीं है। और अच्छे से इनको फिर से थोड़ा सा भून लेते हैं। कलर आपको चेंज नहीं करना है, बस थोड़ा सा चटकने की आवाज़ आने लगे, थोड़ा सा ये गर्म हो जाए, इसका मॉइस्चर निकल जाए और थोड़ी सी खुशबू फैलने लगे किचन में, तो समझ जाइए मसाला आपका भुन के तैयार है। निकाल के ठंडा कीजिए और मिक्सर ग्राइंडर में डालकर इसका दरदरा सा या फाइन पाउडर बना के आप तैयार कर सकते हैं। तो देखिए मैंने इसका पाउडर बना के तैयार कर लिया है। अब इसमें डाल देती है मैंने एक चम्मच लाल मिर्च का पाउडर। कश्मीरी लाल मिर्च डाल रहे हैं तो दो चम्मच डाल दीजिए। ये मेरी नॉर्मल लाल मिर्ची का पाउडर है। आधा चम्मच मैंने डाल दिया है हल्दी पाउडर और थोड़ी सी इसमें हींग डाल देते हैं और सभी को अच्छे से मिक्स करके तैयार कर लेते हैं। तो ये बहुत ही बढ़िया मसाला बनके तैयार हो गया है जिसको आप स्टोर भी कर सकते हैं। लेकिन एक चीज़ डालना इसमें बाकी है जो अचार की जान होती है। तो मैं इसमें डाल रही हूँ आधा चम्मच कलौंजी। अब इसको आप मिक्स करके आराम से स्टोर कर सकते हैं महीनों, बिल्कुल बिना फ्रिज के भी कर सकते हैं और फ्रिज में करेंगे तो बहुत लंबे टाइम तक कर सकते हैं। बिल्कुल भी ये ख़राब नहीं होता है। और जब भी आपको अचार बनाना हो इसको यूज़ कीजिए या इसका अचारी पराठा बनाइए नमक डालकर, बहुत टेस्टी बनता है। नमक इसमें अभी ऐड मत कीजिएगा, बस इसी तरह से आपको रखना है। फिर देखिए मैंने यहाँ पर पैन ले लिया है। पैन में डाल दिया है मैंने मस्टर्ड ऑयल। अचार जो होता है ना सरसों के तेल में बहुत बढ़िया बनता है। कोई भी अचार हो सरसों के ऑयल में बनाइए और सर्दियों में तो सरसों का ऑयल खाना ही चाहिए। ऑयल को अच्छे से गर्म कर लिया है, फिर वापस से थोड़ा ठंडा करके इसमें डाल दिए फिर से थोड़ी सी हींग अच्छी सी खुशबू के लिए। अब जो गाजर मूली हरी मिर्च ली थी हमने वो सारी इसमें डाल देते हैं। और इस समय मैंने गैस की फ्लेम को बिल्कुल स्लो कर दिया है। हाई फ्लेम पे बिल्कुल नहीं करना है वरना आपकी इसकी सब्जी बन जाएगी। हमको बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, बस थोड़ा सा गाजर और मूली का कच्चापन हल्का सा निकल जाए। इसमें क्रंचीपन वैसा ही रहना चाहिए। मैंने आधी चम्मच इसमें लाल मिर्ची का पाउडर डालकर मिक्स कर दिया है, पर उसकी जो क्लिप है मेरी वो डिलीट हो गई है तो मैं आपको दिखा नहीं पाई। तो फिर अच्छे से मिक्स करने के बाद में जो अचारी मसाला है अपना वो इसमें डाल देते हैं सारा और बहुत ही बढ़िया से इसको मिक्स कर लेते हैं। गैस की फ्लेम को स्लो रखना है, बस एक मिनट के लिए मैंने गैस पे इसको चलाया है। अचार बिल्कुल भी हमारा ख़राब नहीं होगा, इससे अच्छा रहेगा क्योंकि इसका मॉइस्चर थोड़ा सा निकल गया है। तो इस अचार को आप दस पंद्रह दिनों तक आराम से एंजॉय कर सकते हैं क्योंकि instant achar है। फिर इसमें डाल देते हैं दो चम्मच भर के नमक, जो अचार में नमक थोड़ा सा तेज़ जाता है और बहुत ही बढ़िया से इसको मिक्स कर लीजिए। फ्रीज़ में रखेंगे तो दस पंद्रह दिन चलेगा। बिना फ्रीज़ के अगर आप बनाना चाहते हैं ना तो आप तीन चार दिन के लिए थोड़ा थोड़ा करके बनाइए और तुरंत इसको रख लीजिए और तुरंत सर्व कीजिए।
तो देखिए बहुत ही बढ़िया से हमारा ये अचार बन के तैयार हो चुका है। अब अगर आप चाहें तो इसमें एक चम्मच अमचूर का पाउडर डाल सकते हैं खटास के लिए, या फिर यहाँ सिरके का भी यूज़ कर सकते हैं। पर मैं यहाँ पर ना ही तो सिरका डालूंगी ना ही डालूंगी अमचूर का पाउडर। गैस की फ्लेम को बंद कर दिया है और मैं थोड़ा सा नींबू का रस डाल देती हूँ, क्योंकि काफ़ी लंबे समय तक मुझे इसको नहीं रखना है। काफ़ी लंबे समय तक रखना हो तो आप इसमें सिरके का यूज़ कीजिएगा। ये देखिए मैंने आपको दिखा दिया, गैस बिल्कुल बंद है। बस इसको चला लेंगे, हल्का उसको ठंडा कर लेंगे बिल्कुल। और ठंडा करने के बाद में किसी बाउल में या कंटेनर में डाल के आप इसको रख लीजिए। किसी बाउल में भी रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। 10 से 15 दिनों के लिए आराम से ये चलेगा और आप इसको एंजॉय कीजिए। तो ये लीजिए, ये अचार रेडी टू सर्व होता है। जैसे ही बने वैसे ही सर्व कर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। इसके सामने सारे अचार बेकार लगते हैं। और इसके साथ गर्मा गर्म मेथी के पराठे, आलू के पराठे हो या मूली के पराठे, तो फिर क्या बात है, बहुत अच्छा लगता है। तो फ्रेंड्स इसको बना के आप ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी बताइएगा ज़रूर मुझे। आप चाहें तो इस पर ऊपर से थोड़ा सा ऑयल और डाल सकते हैं, पर मैंने ज़्यादा ऑयल नहीं डाला है। जय श्री श्याम, राधे राधे।